दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में जानकारी देंगे SBI account में मोबाइल नंबर चेंज या अपडेट कैसे करें। आप online ही घर बैठे SBI account में mobile number change या अपडेट कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम SBI account में mobile number change करने का प्रोसेस क्या है, इसके बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आप अपने ब्राउज़र में जाएंगे और सर्च करेंगे SBI online और सर्च करते ही ऊपर ही आपको यहाँ पे SBI की वेबसाइट दिख जाएगी www.onlinesbi.com। आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके सामने वेबसाइट का कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आप सबसे ऊपर पर्सनल बैंकिंग के लॉगिन के आइकन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप कंटिन्यू टू लॉगिन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे आप इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम इंटर करेंगे और यहाँ पे आप इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड इंटर करेंगे और यहाँ पे आप कैप्चा इंटर करेंगे। अब आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही आपके बैंक के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। आप यहाँ पे ओटीपी इंटर करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आप online SBI की वेबसाइट पे लॉगिन हो जाएंगे। आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। mobile number change करने के लिए आप सबसे ऊपर लेफ़्ट साइड में थ्री लाइन आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप my account and profile पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पर आपको प्रोफाइल का सेक्शन देखने को मिल जाएगा। आप इस प्रोफाइल के सेक्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पर ही आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा पर्सनल डिटेल एंड मोबाइल। आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड इंटर करेंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। जो भी आपका मोबाइल नंबर बैंक में रजिस्टर्ड होगा यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। आप बैंक में दो तरीके से मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे दोनों ऑप्शन दिए हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। पहला है change mobile number through branch, आप ब्रांच जाके अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। और दूसरा है यहाँ पे change mobile number domestic only through OTP and ATM। तो यहाँ पे आप ओटीपी या फिर एटीएम के माध्यम से अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे दूसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, change mobile number domestic only through OTP and ATM। हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आप न्यू मोबाइल नंबर इंटर करेंगे जो भी आप बैंक में रजिस्टर्ड करना चाहते हैं। और यहाँ पे आप फिर से रीटाइप करेंगे वही मोबाइल नंबर और आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। मोबाइल नंबर चेंज करने के लिए यहाँ पर आपको डिटेल वेरीफाई करना है। तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे।
पहला यहाँ पे by OTP on both the mobile number और दूसरा यहाँ पे internet banking request approval through ATM। तो यहाँ पे आप कोई एक सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे अगर आपके पास एटीएम है तो आप एटीएम के जरिए यहाँ पे डिटेल वेरीफाई करके आप यहाँ पे मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। अगर आपके पास एटीएम नहीं है तो यहाँ पे आप फर्स्ट वाला option by OTP on both the mobile number आप इस पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं by OTP on both the mobile number. इसके बाद आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करते ही अब आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर, अकाउंट टाइप और ब्रांच आपको देखने को मिल जाएगी। अब आप यहाँ प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद अब आप नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे। आपके अकाउंट में जो भी एटीएम कार्ड एक्टिव होंगे यहाँ पे आपको एटीएम कार्ड के नंबर देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आपको कोई एक यहाँ पे एटीएम कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे दूसरे नंबर वाला एटीएम कार्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आप यहाँ कंफर्म पे क्लिक करेंगे। कंफर्म पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने जो भी एटीएम कार्ड सेलेक्ट किया है आप यहाँ पे उसकी एक्सपायरी मंथ यहाँ पे आप सेलेक्ट करेंगे। मंथ सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे एक्सपायरी ईयर सेलेक्ट कर लेंगे। ईयर सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप कार्ड होल्डर का नाम इंटर करेंगे और यहाँ पे आप एटीएम कार्ड के पिन इंटर करेंगे और यहाँ पे आप कैप्चा इंटर करेंगे। ये जो बॉक्स के अंदर आप देख सकते हैं वही आपको यहाँ पर कैप्चा इंटर कर देना है और आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। प्रोसीड पे क्लिक करते ही आपकी यहाँ पे डेबिट कार्ड वैलिडेशन सक्सेस हो जाएगा। इसके बाद आपकी एटीएम कार्ड की वैलिडेशन सक्सेसफुली हो जाएगी, लेकिन अभी आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर चेंज नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं kindly complete the registration process according to the option selected by you. तो यहाँ पे अभी आपके नए और पुराने दोनों ही मोबाइल नंबर पे बैंक की तरफ से एक मैसेज सेंड किया जाएगा। इसके बाद एसबीआई की तरफ से आपके नए और पुराने दोनों ही मोबाइल नंबर पे एक मैसेज सेंड किया जाएगा, कुछ इस टाइप का यहाँ पे आप देख सकते हैं, dear customer to change update your mobile number. तो यहाँ पे आपको दोनों ही फ़ोन से एक मैसेज सेंड करना है। आपको मैसेज टाइप करना है, कैपिटल लेटर में लिखना है एक्टिवेट और स्पेस देना है और यहाँ पे आपको आठ अंकों का ओटीपी देखने को मिल जाएगा, वही आपको यहाँ पे ओटीपी इंटर कर देना है। फिर आपको स्पेस देना है और यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर देखने को मिल जाएगा, वही आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर टाइप कर देना है और आप टू में इसको सेंड करेंगे, फाइव सिक्स सेवन सिक्स और सेवन सिक्स पे आपको सेंड कर देना है। दोनों ही फ़ोन से आपको टाइप करके सेंड कर देना है। इसके बाद कुछ ही देर में आपके पास कुछ इस टाइप का मैसेज आएगा बैंक की तरफ से, your registered mobile number has been changed, और यहाँ पे आपको न्यू मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप एसबीआई में online ही अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।